किसान भाइयों नमस्कार। आज आपको फिर से हम एक नए उत्पाद से कंपोस्ट खाद, कार्बनिक युक्त खाद, नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस युक्त खाद बता रहे हैं। ये जो आप सूखी हुई ढेरी देख रहे हैं, इससे पहले हमने गोबर खाद को कंपोस्ट करके आपको दिखाया था और उसका परिणाम भी आपको दिखाया था। हम हमारे खेत में हर बार प्राकृतिक वनस्पतियों का समावेश करके ही माइक्रोन्यूट्रिएंट, एंजाइम, पोषक तत्व फ़सल के लिए देते हैं। इस बार जो पिछली बार लगाई गई खेत में अरंडी की फ़सल का जो कचरा निकला था, उसे वेस्ट डीकम्पोजर के साथ कंपोस्ट करके ये जो ढेरी बनाई है, इसको बनाने के लिए वेस्ट डीकम्पोजर का और इसको गलाने के लिए वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग किया। और वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग करने के बाद अरंडी की जो रूढ़ी बची थी, जो कचरा बचा था, उसमें इस प्रकार सफ़ेद नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस के जीवाणु भी उपलब्ध हो चुके हैं। एकदम सड़ के बारीक पाउडर जैसा हो गया ये खाद। देखिए,
कचरो नहीं भेड़ो है।
इसमें निराई गुड़ाई का कचरा भी डाला गया है और ये जो आप देख रहे हैं, एकदम ठंडी, गर्म की बजाय एकदम ठंडी, ज़्यादा ठंडी इसके अंदर से खाद निकल रही है।
निराई गुड़ाई वाला कचरो भी सब सब हिड़न
ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा हो रहा है वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग करने से। जब किसी भी गोबर के ढेर को या कचरे के ढेर को कंपोस्ट करने के लिए छोड़ते हैं तो उसमें गर्मी पैदा होती है, पर वेस्ट डीकम्पोजर के उपयोग करने से इसके अंदर गर्मी की बजाय ये ठंडक महसूस हो रही है, अंदर से बहुत ठंडा है। और इसके अंदर जो जीवाणु बन रहे हैं इस प्रकार बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छी खाद। अरंडी की खड़ी, अरंडी की डस्ट, उसकी जो रूढ़ी, उसका जो कचरा जो निकला, पत्तियाँ वगैरह, डंठल वगैरह, वो सब इसके अंदर गलाने के लिए रखा है और एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से ये खाद बन गई है। इसका हम उपयोग करने जा रहे हैं हमारे खेत में जो बेर की फसल लगी है, थाई एप्पल बेर भी है, ग्रीन एप्पल बेर भी है और लाल वाले बेर, वो तीनों ही वैरायटी है।
थाई एप्पल पे।
इसका हम पौधे की जड़ के पास समय अंतराल, फूल आते समय, फल आते समय और इसका उपयोग करते हैं। ये अच्छा रहा कि वेस्ट डीकम्पोजर कृष्ण चंद्रा जी ने किसानों को जो दिया, इससे किसानों की आय दुगनी हो रही है, खर्चा कम हो रहा है, ज़मीन स्वस्थ हो रही है, ज़मीन जो रसायनों के उपयोग से मृत हो रही थी उसमें फिर से नए प्राण आ रहे हैं। मैं आप सबसे भी यही निवेदन करना चाहूँगा कि आप भी वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग करें और वेस्ट डीकम्पोजर के उपयोग करने वाले हमारे सामाजिक मित्र कालूराम जी राठौड़ कर्मावास पट्टा, जो कि इनके बगीचे पर इन्होंने मार्गदर्शन से ये कंपोस्ट खाद बनाई है।
हमारे फ़ोटो ले लो। सिर्फ़ एक बार एक बार डालियो।
अरंडी वेस्ट डीकम्पोजर आपने इसमें एक बार डाला है।
सिर्फ़ दो सौ लीटर वही।
इस डेयरी में कालू राम जी बता रहे हैं कि 200 लीटर वेस्ट डीकम्पोजर डालने के बाद भी एकदम ठंडी, मैं इसको हाथ में लेके देख रहा हूँ, बिल्कुल ठंडी, बिल्कुल ठंडी, एकदम ऐसे कि अगर इसको थोड़ी देर हाथ में रखें तो बहुत ठंडा महसूस होता है। ये अरंडी की खली, अरंडी की खली में फास्फोरस होता है, पोटास होता है, नाइट्रोजन होता है। ये प्रचुर मात्रा में पोषक तत्वों की पूर्ति कराता है। हर एक प्रकार की बागवानी की फसलों में इसका उपयोग दूसरी अन्य फसलों में भी उपयोग किया जा सकता है। जिस किसी किसान भाई के पास अरंडी की फसल है और वो उसे फसल को बेचकर, उत्पादन को बेचकर पीछे जो डस्ट रहता है वो बाहर न डालकर वेस्ट डीकम्पोजर से इसको कंपोस्ट कराएँ और फिर से खेत में डालें, जैविक, जिससे कि जैविक जीवाश्म बनेगा, उत्पादन बढ़ेगा। धन्यवाद।